भाजपा ने हरिद्वार लोकसवा सीट का टिकेट खोसित कर दिया है जी हाँ जिसमें पूरु मुख्य मंतरी त्रवेंद्र रावत के टिकेट होने के बाद जिले भर में चुनाफ कार्याले खुलने सुरू हो गए है इसी क्रम में आज भीजेपी ने लकसर नगर में भी अपने चुनाफ कार्याले का उधगाटन कर दिया है इस दोरान कारिकरताओं ने हवन पूजा कर भाजपा को तीन सो सत्तर लोकसवा सीट मिलने का दावा किया है कार्याले उधगाटन में पहुंची भाजपा जिला चुनाव सयोजक डॉक्टर जैपाल ने कहा कि माननिया प्रधान मंत्री नरेंद मोदी की अगुबाई में लगतार तीसरी बार देश में भाजपा सरकार आने जा रही है इस बार पारटी को देश भर से 370 से ज़्यादा लोकसवा सीट हासिल होंगी वहीं लसकर विधानसवा चुनाव प्रभारी राजेस सर्मा ने कहा कि चुनाव में लकसर विधानसवा सीर से भाजपा को सबसे ज़्यादा वोट हासिल होंगे उन्होंने कहा कि पूर्व मुख्यमंद्री त्रवेंदर सिंग रावत को टिकेट मिलने से भाजपा कारिकरता उच्छाहित हैं, हरिद्वार लोकसवा सीट पर पार्टी दो लाक से जादा वोटों से जीत दर्ज करेगी पहले तो मैं सभी कारिकरता बंद्रों को बढ़ाई और शुकाम नहीं देना चाहूंगा कि लोकसवा चुनाओं दोजाद चुविज इसका कारियल ले का स्रीगनेस विदान सवा लक्षर का आज हमारे परभारी इस विदान सवा के भाई नाजीव शर्मा जी के नेपात्र मोगा है और सभी कारिकरता इस सुनाओं को मिलकर के लड़ रहे हैं और इसके शुश्री परदानमर्दी निर्द मोदी जी का जो मिशन है कि भारते जन्ता पायटी 270 और एंडिये 405 उस मिशन की पूर्थी के लिए यूद परारम हो गया और इस यूद को हम जीतने जा रहे हैं गोगों के मन में आमाधिवी के मन में मोदी जी के प्रथी जो विश्वास है उनके जो काम है उनके जुश्रों को ले करके आज जो वातारन वणा है इस बाज जिस लोग्षवा सिफ्कों आच लाख से अंतर दी जीजने का काम करने हैं मैं इस तोर्पर सभी को एक बार उन्हें उसी प्रापना है